हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज मैं लेके आई हूँ पालक पनीर की एक बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार बनके रेडी होती है और फटाफट से बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम के करीब पालक ली थी और उसको अच्छे से वॉश करके उसको उबाल के इस, इसका एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लिया है। और उसके और उसके बाद एक कढ़ाई चढ़ाएँगे गैस पे और उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा जीरा और उसके साथ ही डालेंगे थोड़ा सा लहसुन, हरी मिर्च और अदरक को छोटा छोटा कट करके डाल दिया है। और साथ ही ऐड करेंगे हम थोड़ी सी रेड मिर्ची जो अच्छी लगती है खाने में, बहुत अच्छा सा टेस्ट आएगा। और उसके बाद दो बड़े साइज़ के प्याज फाइन चॉप करके डाले हैं और इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे जब तक ये बढ़िया से एकदम भुन नहीं जाते, इनका कलर अच्छे से चेंज नहीं हो जाता। और उसके बाद में दो दो टमाटर लिए हैं और उसको भी बहुत छोटा छोटा सा कट कर लिया था और उसके बाद में इसको ऐड कर दिया है। अब इसको खूब अच्छे से भूनेंगे जब तक कि हमारे टमाटर ये गल नहीं जाते। और उसके साथ अब हम ऐड करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा दही, एकदम फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टा वाला दही ना लीजिएगा और इसको खूब अच्छे से फेंट लीजिए और उसके बाद इसको ऐड कर देंगे और फिर से हम अपना चलाते हुए अच्छे से मसाले को भूनेंगे जब तक ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे। और उसके बाद में ऐड करेंगे हम अपना जो हमने पालक की प्यूरी बनाकर रखी है उसको ऐड कर देंगे और इसको भी हम बहुत अच्छे से भूनेंगे। जितना हम इसको भूनेंगे उतना अच्छा सा टेस्ट आएगा। जब इसमें ऑयल रिलीज़ होने लगेगा तब हम ऐड करेंगे घर की जो मलाई होती है, हमारे घर में जो दूध होता है उसको ऐड कर देंगे और अच्छे से अभी हम इसको और थोड़ी देर चलाएँगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद हम ऐड करेंगे पनीर। आप अपने मन चाहे शेप में पनीर को कट कर लीजिए और बस अब हमारे अपनी पालक की जो सब्ज़ी हम रेडी कर रहे हैं, मसाला हमारा रेडी हो चुका है, उसमें हमें पनीर ऐड करना है। बहुत हल्के हाथ से इसको चलाना है जिससे हमारा पनीर टूटे ना। और फिर उसके बाद आप अपने अकॉर्डिंग जैसा आपको थिकनेस चाहिए या आप जैसी थोड़ी सी रसे वाली सब्ज़ी खाना चाहते हैं उस तरीके से आप इसमें पानी ऐड कर लीजिए। और हमारी बहुत ही बढ़िया सी पालक पनीर की रेसिपी बनकर रेडी है। गर्मा गर्म पालक पनीर की सब्ज़ी आप एंजॉय करिए और बहुत ही टेस्टी है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपनी सेकेंड रेसिपी की तरफ। तो है गाजर का हलवा, जो कि आजकल ठंडी का मौसम है, मार्केट में खूब सारी गाजर आ रही हैं और ठंड के मौसम में हर एक घर में गाजर का हलवा बनता ही बनता है। तो बस वही मैं अपनी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे दो किलो के करीब लिया था गाजर और उसको अच्छे से धुल के उसको पील कर लिया है और फिर उसके बाद उसको कद्दूकस कर लिया है। और मैंने चढ़ाई है एक कढ़ाई गैस पे और उसमें सारी गाजर हैं वो डाल दी हैं और उसके साथ ही ऐड किया है मैंने पाँच सौ ग्राम करीब दूध। और बस धीरे धीरे चलाते हुए हमें इसको मध्यम आंच पर पकाना है जब तक हमारा दूध अच्छे से सारा एब्जॉर्ब ना हो जाए, बिल्कुल पानी ख़त्म हो जाए, तब तक हमें इसको चलाना है। और उसके बाद हम ऐड करेंगे चीनी। जितनी आप जैसा मीठा चाहें उस हिसाब से ऐड कीजिए। मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम चीनी ऐड की थी इसमें। और आप जैसा मीठा चाहें आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। और उसके बाद इसको काफ़ी देर और भूना, उसके बाद फिर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दो स्पून के करीब देसी घी, जिससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा, खुशबू बहुत अच्छी आएगी और हमारा जो हलवा है वो कढ़ाई में लगेगा भी नहीं चलाते समय, क्योंकि अभी हमें इसको अच्छे से भूनना है। और और दूसरी साइड मैंने एक और पैन चढ़ाया है, उसमें ऐड किया है थोड़ा सा घी और थोड़े से ड्राई फ्रूट जो हमको अपने हलवे में डालने हैं, बस उनको हल्का सा रोस्ट कर रही हूँ मैं, बिल्कुल हल्का सा कलर चेंज होने तक। जब हम रोस्ट करके अपने ड्राई फ्रूट्स किसी चीज़ में ऐड करते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा सा, बहुत सौंधा सौंधा सी खुशबू आती है, बहुत बढ़िया सा टेस्ट हो जाता है। और उसी के बाद में उसी पैन में मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम करीब खोया भून लिया है हल्का सा, उस क्योंकि मार्केट में पता नहीं कितने दिन का रहता है और हल्का सा अगर हम उसको भून के डालते हैं तो हमारे हलवे का स्वाद और बढ़ जाता है और खाने में और ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। और फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिए हैं। अगर हो सके तो आप जो खोया है उसको थोड़ी देर पहले जो भून के रख लें, थोड़ा सा ठंडा हो जाए उसके बाद आप हलवे में ऐड कीजिए, वरना जो है वो बिल्कुल हलवे में देखने में तो पता नहीं चलता है कि हमारे हलवे में हमने खोया भी ऐड किया है, लेकिन टेस्ट तो बताता ही है, टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। और मैंने यहाँ पे तुरंत ही फ्राई करके उसको ऐड कर दिया था हलवे में, तो गरम-गरम में तो हम, मेरा ऐसा लग रहा था जैसे खोया सारा मेल्ट सा हो गया है, तो भी दिखाई नहीं पड़ रहा है, लेकिन हलवा टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बना था, बहुत ही अच्छा। जिसने खाया वो तारीफ़ कर रहा था कि वाह क्या हलवा बना है। और उसके बाद मैंने निकाला यहाँ पे अपने लड्डू गोपाल के लिए सबसे पहले हलवा। और हलवा बनाते बनाते काफ़ी लेट हो गया था क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाता है भूनते भूनते। और मैंने हलवा बनाना लगभग चार बजे करीब स्टार्ट किया था, फिर घंटे एक डेढ़ घंटा लगा। उसके बाद मुझे खाना बनाना था तो मैंने इसको उठा के रख दिया। और जब खाने वाला काम सारा कंप्लीट हो गया उसके बाद क्लीन करके गैस और किचन क्लीन करके मैंने हलवे को फिर से चढ़ा दिया था। और सब अब ये मेरा हलवा बनके रेडी है, करीब दस साढ़े दस बज गया है। तो मैंने लड्डू गोपाल के लिए निकाल दिया है। लड्डू गोपाल तो मेरे सो रहे हैं क्योंकि अब वो खाएंगे सुबह, और बाकी सबसे वेट नहीं हो रहा है तो वो गर्मा गर्म अभी खाएंगे। तो कान्हा जी के लिए मैंने उठा के पहले ही रख दिया था। तो आशा करती हूँ कि आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई होगी। तो अगर रेसिपी पसंद आई है तो please like comment and share ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye. Radhe Radhe.